अब जब इतना माहौल बन ही गया है कि सत्रह मार्च को ही प्रीलिम्स हो रहा है आपका दो हज़ार चौबीस वाला, UPPCS की बात कर रहा हूँ मैं, तो भी यानी अभी अगर देखा जाए काउंटडाउन की बात की जाए तो चार महीने तेईस दिन बचे हुए हैं सत्रह मार्च को अगर बात की जाए तो। तो लेकिन अगर मैं बात कहूँ कि इसके बाद भी अगर आपको सेलेक्ट होना है, है ना, और प्रिपरेशन को अगर स्ट्रीमलाइन रखना है, तो मैं अभी भी कहूँगा कि अगर चार मंथ भी लो ना और इस तेईस चौबीस दिन को अच्छे से तुम यूटिलाइज़ करो, तो मैं पहली चीज़ कहूँगा कि आंसर राइटिंग जो अपना हेजिटेशन है ना, उसको हटाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो अगर आप फ्रेशर हो या फिर अगर आप मेंस कंसिस्टेंटली फेल कर रहे हो because of your low scoring, मतलब आपका स्कोर बहुत लो आ रहा है UPPCS mains में, और इवन if आप एक दो प्रीलिम्स दे चुके हो और मेंस नहीं दिया है, तो उससे क्या होता है कि आप आंसर राइटिंग नहीं करते हो उतना, या फिर रुके रहते हो पहले प्रीलिम्स निकलेगा तो ही आंसर राइटिंग करेंगे। तो ये जान लीजिए कि आपको ये चीज़ शेड करनी पड़ेगी और अगले बीस तीस दिन जो भी है आपको जैसा भी टाइम टेबल बनाते हो उसमें आप बिल्कुल आंसर राइटिंग स्टार्ट कर दो। तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं क्या वो तरीके हैं, कैसे हम आंसर राइटिंग को स्टार्ट करते हैं, कर सकते हैं बहुत ही सिंपल तरीके से। तो नमस्कार, स्वागत है आपका Tejas Civils में। चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी हम मान के चलते हैं कि आपका प्रीलिम्स सत्रह मार्च को होने वाला है, कोई दिक्कत नहीं है। तो भी हम ये भी चीज़ लेके चलते हैं कि आपको मेंस तो लिखना है ना, कंपटीशन इतना हाई होने वाला है, कुछ तो प्लानिंग करके चलनी पड़ेगी ना। और ढेर सारे लोगों ने जिन्होंने अभी अभी तक इवन जो कंटेंट बना लिया है, है ना, या फिर बस पढ़ रहे थे, ठीक है, दो तरह के लोग हैं। मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ कि प्रिपरेशन एक्चुअली का मतलब क्या होता है, सेवल सिलेबस कवर करने का मतलब क्या होता है। ढेर सारे लोग अलग-अलग परसेप्शन लेके चल रहे होते हैं, राइट। तो अभी हम बस आंसर राइटिंग की बात करेंगे। तो बहुत ही सिंपलर वे क्या होता है ना कि रिसर्च करना पड़ेगा। तो साहब आपको पहला काम क्या है ना, रिसर्च करना पड़ेगा। रिसर्च किस तरह का रिसर्च, ठीक है। पहली चीज़ ये है ना कि आप UPSC के टॉपर्स हैं ना, उनकी कॉपी खोजिए, वेबसाइट्स पर जाइए, बड़े-बड़े कोचिंग जो होते हैं, forum I S, vision I S हो गया या फिर जी एस स्कोर हो गया, ये अपनी वेबसाइट पे टॉपर्स की कॉपी को अपलोड करते हैं, ठीक। अब ये देखिए आप, है ना, करना क्या है ना, वहाँ से आप खोज क्या रहे हो एक्चुअली में, पहले ये पता होना चाहिए ना कि किस डायरेक्शन में जा रहे हैं, अगर डाउनलोड कर लिए तो देखना क्या है। तो ढेर सारे लोग के कमेंट आते हैं ना आंसर राइटिंग पे, या फिर आप बात करोगे कि यार कंटेस्टुअल चीज़ें लिखो, है ना, ओवर एक्सप्लेन मत करो, है ना। तो जब आप उन कॉपीज़ को देखोगे तो दो तीन चीज़ें देखनी है। पहली चीज़ ये देखनी है कि यार इन कॉपीज़ में से वो कॉपी कौन सी है, वो टॉपर कौन सा है जो मेरी तरह लिखता है, ठीक है। मैं पिछले वीडियो में बात किया हुआ है। उससे क्या होगा ना कि आपका पहली बात हेजिटेशन कम होगा। कहने का मतलब कि अगर तीन चार तरीके को आप ट्राई करके पांचवें तरीके पे पहुँच रहे हो, वहाँ पे आप रियलाइज़ कर रहे हो कि हाँ ये मेरा अच्छा तरीका है, इस तरीके से मैं आंसर लिख सकता हूँ, लेकिन आपको समय लगेगा, है ना, वो तीन चार तरीकों में फ़ेल होने के लिए रिव्यू लेके आपको उसको एनालाइज करने में और फिर आपको कुछ चीज़ों को छोड़ने में, शेड करने में, अनलर्न करने में, है ना। तो मैं स्टार्टिंग से ही कह रहा हूँ कि तीन चार पाँच दस कॉपीज़, है ना, दस तरह के लोगों की कॉपीज़ नहीं, दस तरह के अलग अलग टॉपर्स को आप एनालाइज करो, फिर आप देखो हो सकता है जैसे एथिक्स में ना केस स्टडी में एक तरीका होता है कि कोई एक रास्ता नहीं हो सकता, हो सकता है मिक्स ऑफ टू ऑप्शंस हो, हो सकता है कि दो अलग अलग टॉपर्स की कॉपीज़ को थोड़ा सा वहाँ थोड़ा सा वहाँ। जैसे मैं एक आपको एग्जांपल बताता हूँ कि आ, मेरे क्वेश्चन पेपर छूट जाता था, लंबा लिखता था मैं, ठीक है ना, और लैंग्वेज जो थोड़ा सा कमांड कम थी क्योंकि टेक्निकल बैकग्राउंड से आते हैं तो उतना ज़्यादा कमांड होता नहीं है हम लोग का, तो आ, उससे क्या होता कि आ, लंबा लिखता था, आंसर आंसर छूट जाते थे, मतलब टाइम जल्दी कवर करना मुश्किल हो जाता था, है ना, और सारे पेपर कवर करना मुश्किल हो जाता था। तो मैंने क्या किया कि 2017 में अनुदीप अनुदीप दुरीशेट्टी ने ब्लॉग व्लॉग लिखना अपना, टॉपर थे वो, रैंक वन थे, उनका मैं तरीका अपनाया। तो मैं यही मैं कह रहा हूँ कि क्या तरीका अपनाया वो कभी बाद में बात करेंगे, लेकिन इसी तरह से। और फिर मैंने, मेरा ऑप्शनल एंथ्रोपोलॉजी था, तो मैंने ऑप्शनल में भी देखा कि यार कौन से तरीके से मैं लिखूँ तो ज़्यादा नंबर फच कर सकते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से मैं टू एट्टी आया ऑप्शनल में, आंसर राइटिंग का तरीका चेंज किया मैंने और कंटेंट को बेटर वे में प्रेजेंट कर पाया, ठीक। तो इसी तरह से आप ये चेक करो कि कौन सा तरीका आपको सूट करता है, ठीक है। तो वो तरीके जितनी जल्दी अडेप्ट करोगे ना उतना टाइम कम वेस्ट होगा, सीरियसली ये बता रहा हूँ। फिर ठीक है, पहली चीज़ ये हो गई है ना कि कौन सा तरीका हो सकता है, है ना, एक दो तरीके। फिर ये आता है ना keep two three options ready with you. Two three options का मतलब ये वही मैं बोला है कि दो तीन टॉपर्स की कॉपीज़ को ये देखो कि यार इस तरह से लिख के देखेंगे, या फिर अगर हम थोड़ा सा इसको अपना सकते हैं, या फिर इसके क्लोज है मेरी आंसर राइटिंग। तो आ, होता है ना मिक्स ऑफ थिंग्स, या फिर लिखना आंसर राइटिंग स्टार्ट किया तो उनका थोड़ा सा तरीका कॉपी किया। एग्जैक्टली तो कॉपी करना मुश्किल नहीं, बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन क्या होता है कि आप अडेप्ट कर सकते हैं उस आंसर राइटिंग के तरीके को, ठीक है। तो पहली चीज़ ये हो गई, अपना रिसर्च हो गया। अब रिसर्च कई लोग पहले से कर रहे होंगे, जिन्होंने नहीं किया है, आई रिक्वेस्ट कि अगला दो तीन दिन लगा के रिक्वेस्ट करो। पूरा दिन लगाने की ज़रूरत नहीं होती है, दो दो तीन तीन घंटे, क्योंकि और भी काम कर रहे हो ना आप, पढ़ाई कर रहे हो, मेंस का प्रिपरेशन कर रहे हो, हो सकता है नोट्स बना रहे होगे, हो सकता है प्रीलिम्स पढ़ रहे होगे, राइट। तो ये सब चीज़ें दो तीन घंटे लगा के अपना समय निकालो और इस पर एनालाइज करो कि यार ये तरीका मेरा होने वाला है ना। तो और ये काम करो कि लिख लो, है ना, कि अगर इस टॉपर्स ने ये, ये इस टॉपर ने मतलब नाम लिख लो, है ना, और इस टॉपर ने ये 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 अपने टॉपिक कॉपी में किया हुआ है। फिर टॉपर नंबर वन की बात कर रहे हैं तो टॉपर नंबर टू होगा, तो उसने अपने कॉपी में ये ये तरीका फॉलो किया हुआ है, चाहे वो स्ट्रक्चरिंग से लेकर हो, चाहे वो प्रेजेंटेशन से लेकर हो, है ना, मतलब देखो एक मतलब स्ट्रक्चरिंग का भी बाद में बात करेंगे, बहुत लंबा हो जाता है, मतलब मैं खुलता ही चला जाता हूँ, तो उसको अभी यहाँ पे रोकते हैं। थोड़ा सा रिसर्च की बात ये हो गई कि दो तीन कॉपीज़ को अपने ऑप्शन बना के चलो और टॉपर्स की कॉपी को ना एक बार का पढ़ने में समझ में भी नहीं आएगा, उसको एक, एक फोल्डर बना लो और कोशिश करो कि देखते रहो, है ना। कोशिश देखो आंसर क्या था, क्वेश्चन क्या था, आंसर क्या था, ये टिपिकली अलग चीज़ है, एकदम ही अलग बात है। लेकिन उनके आंसर्स को देखने में क्या होता है ना कि आ, क्या तुम मतलब इस तरह से लिखते हैं, है ना, कि मतलब तरीका क्या था। देखो there is a no, होता है ना कि एक बेस्ट कोई चीज़ नहीं होती है, तो कितना क्लोज आ सकते हो, है ना। तो एक होता है ना होशियारी होती है कि कितना क्लोजनेस से कॉपी कर सकते हो किसी को, या UPSC मार्केट में कोई ना नॉवेल चीज़ नहीं है, याद रखना, कोई भी यहाँ पे नॉवेल चीज़ नहीं हो रही है, समझ रहे हो। तो इतना परेशान होने की चीज़ नहीं है कि उस टॉपर्स को अगर तुम कॉपी कॉपी कर लिए उसका तरीका तो तुम्हें कोई रिकॉग्नाइज कर लेगा, तुम्हें कम मार्क्स मिल जाएगा, इनफैक्ट मार्क्स बूस्ट होंगे, ठीक है। फिर आता है second, don't write unless you have read enough, मतलब कि थोड़ा बहुत तो पढ़ो आंसर लिखने से पहले, ठीक है। तो अ, क्या होता है ना कि जब आप पढ़े नहीं होते, थोड़ा सा अपने आप पे काम नहीं किया होता मेंटल लेवल पे, आंसर लिखते हो, ख़राब लिखते हो, कोई चेक करेगा, कोई रिव्यू देगा, ऑनेस्ट रिव्यू देगा अपना, मतलब जबरदस्ती नहीं बोला बेटा बेटा अच्छा कर रहे हो भाई, तुम बहुत अच्छा कर रहे हो यार, बहुत अच्छा कर रहे हो, बहुत अच्छा आंसर लिखा, ख़राब लिखोगे तो ख़राब ही बोलेगा ना। तो अगर क्या होता है फिर आप डिमोरलाइज हो जाते हो, फिर आप आंसर लिखना छोड़ देते हो, ठीक है। तो कोशिश करो कि कोई अगर टॉपिक लिखने जा रहा हो, मान लो फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री पे लिखा, थोड़ा सा फैक्ट जुटा लो, थोड़ा सा कीवर्ड्स लिख लो, मान लो अगर उसको सौ वर्ड में, मतलब कह सकते हैं दो सौ वर्ड में लिखना, ढाई सौ वर्ड में लिख दिया, तो तीन सौ वर्ड में लिख दिया, ठीक है, ये प्रोसेस है, है ना, आज होगा ये, हो सकता है चार सौ वर्ड में लिखो, हो सकता है कि सात आठ मिनट में लिखना था तुमने पंद्रह मिनट में लिखा, कोई दिक्कत नहीं, लिखो तो सही, स्टार्ट तो करो, है ना, एक आंसर लिखने की कोशिश तो करो, मतलब एक चीज, मतलब लेकिन कोशिश करो कि जो रेलेवेंट चीज़ें हैं ना वही चीज़ लिखो, क्योंकि जब तुम्हें कोई रिव्यू करेगा या फिर तुम खुद रिव्यू करोगे तो लगेगा यार यार मैं लिख क्या रहा हूँ, इतना एब्सर्ड क्यों लिख रहा हूँ मैं, तो फिर वो डिस्करेज हो जाता हो, फिर वो लंबा प्रोसेस चले जाते हो। लेकिन जैसे जैसे जो क्रैप होता है ना, मतलब जो गंदगी होती है आंसर में, उसको काटना थोड़ा सा लंबा प्रोसेस है, तो उसको लेकिन स्टार्ट करना पड़ता है। उसको शॉर्ट कैसे कर सकते हैं, फ्रेजेस में कैसे कर सकते हैं, कीवर्ड्स कहाँ यूज़ करना है, यहाँ पे एग्जाम्पल छूट गया, एग्जाम्पल कैसे ऐड करें, है ना। तो वो चीज़ ओवर राइटिंग ना करें, है ना, ओवर एक्सप्लेन ना करें, तो ये चीज़ें स्टार्ट करनी पड़ेंगी, है ना। पहली बात ये कि डायरेक्शनल कंटेंट यूज़ करो। डायरेक्शनल कंटेंट मतलब जो पूछा है एटलीस्ट देखो सौ चीज़ सौ वर्ड में पूछा था अस्सी लिख दो, लेकिन डेढ़ सौ लिखने के चक्कर में ना एब्सर्ड चीज़ें मत लिखो, है ना। कोशिश करो टू द पॉइंट रहने की, कल को उसको बढ़ाना आसान है, समझ रहे हो, कल को उसको बढ़ाना आसान है, धीरे धीरे ऐड करना। लेकिन जब तुम स्टार्टिंग से ही कोई सौ सौ चीज़ सौ वर्ड का लिखा या सौ वर्ड कोई पूछ रहा है और डेढ़ सौ दो सौ वर्ड लिख रहे हो, तुम्हें इतना कंस्ट्रेंट फील होगा ना कि अरे यार मैं कम कैसे करूँ, कम कैसे करूँ, हमेशा तुम्हें लगेगा कि आधा लिख रहे हैं, मन ही नहीं मान रहा, ठीक है। तो धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करके स्टार्ट करो, थोड़ा थोड़ा करके स्टार्ट करो।
और रिव्यू करते रहो। रिव्यू इन द सेंस कि जो तुमने लिखा है ना कि कितना क्लोज था, कितना क्लोज था। मतलब अगर आप इनिशियली आप थर्टी फोर्टी परसेंट भी क्लोज हो ना, कोई दिक्कत नहीं है दोस्त, बहुत अच्छा कर रहे हो, बहुत बेहतरीन कर रहे हो, है ना। एटलीस्ट उन ninety percent ninety five percent लोगों से तो बहुत आगे हो जो बिल्कुल भी आंसर राइटिंग नहीं कर रहा है, है ना। और ये प्रोसेस, ये इवन if तुम दो दिन में आंसर, एक आंसर लिखते हो, दो दिन में एक आंसर लिखते हो, आप समझो कि आप लिस्ट में हो अगले साल के, है ना। ये याद रखना, यही ये पीरियड है जब अपने पे काम करना होता है, अपने को ये दिखाना होता है कि तुमने गलतियाँ की हुई हैं और उसको इम्प्रूव करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है। थर्ड और लास्ट चीज़, there is no perfect answer. कोई एक परफेक्ट आंसर नहीं होता है। पहले पॉइंट में तुम समझ गए होगे। अगर मैं तुमसे कह रहा हूँ कि दस टॉपर्स होंगे और दस तरीके अलग अलग तरीके से आंसर लिख रहे होंगे, कोई चीज़ उनका आर्टिकुलेशन डिफरेंट होगा, स्ट्रक्चरिंग डिफरेंट होगा, लेकिन वो सब के सब टॉपर्स हैं, सब के सब आई ए एस बने, आई पी एस बने। क्यों बने? क्योंकि there is no perfect way to doing something, ठीक है। तो आंसर लिखने की कोई चीज़ नहीं होती। कोई तुमको कोई कल को डिमोरलाइज कर दे जिसका कोई मतलब खुद भी कभी रैंक में नहीं बना, कभी सेलेक्ट नहीं हुआ, तुम उसे जाके रिव्यू करा रहे हो, ठीक है, और या फिर इंटरव्यू नहीं दिया उसे रिव्यू करा रहे हो, तुम्हें एब्सर्ड रिव्यू दे देगा, फिर तुम्हें लगेगा हाँ यार ये तो मैं कैसे करूँ। मैं मतलब कुछ लोगों ने मुझे कॉपी दिखाई थी लास्ट में से पहले और इतना गंदा कमेंटिंग थी उस पर, कितना गंदा कमेंट कर रखा था। एटलीस्ट बताओ तो सही यार कि कहाँ इम्प्रूव हो सकता है, है ना। और वो कोचिंग थी, मतलब टेस्ट सीरीज चला रही हैं, लड़के लिख रहे हैं लेकिन रिव्यू नहीं मिल रहा है उनको ठीक ठाक सा, ठीक है। तो there is no perfect answer, लेकिन लेकिन but you got to have a process. Process क्या है, किस रास्ते पे चल रहे हो, मतलब ये चीज़ है ना, you got to have a content, written content somewhere. पढ़ के आंसर नहीं लिख रहे हो, और पढ़ के मतलब वो मतलब पोथी पतरा नहीं लिख रहे हो। जैसे कुछ कोचिंग होती है ना, कहती है लो दो हज़ार पेज का मटेरियल पढ़ लो, इसी में से आएगा। हमको भी पता है इसी में से आना है यार, हमें भी पता है कहाँ से बाहर से आएगा, लेकिन कंसाइज वे में उसको फिल्टर आउट करो, उसको अपना बनाओ, लिखो कहीं पे, छोटा छोटा नोट्स बनाओ, वहाँ से लिखो और फिर उसको रिव्यू करो, ठीक है, कि यार यहाँ पे ना कहाँ गलतियाँ हो गई मुझसे, ठीक है। मतलब स्टार्ट करने के लिए कुछ तो होना चाहिए ना, एटलीस्ट बेस मटेरियल तो होना चाहिए दोस्त ना, उसके बाद तो आंसर लिखोगे, ठीक है। तो ये प्रोसेस रखो कि प्रोसेस इन द ये सेंस की है कि मैं एटलीस्ट ये स्ट्रक्चरिंग जो है ना, इंट्रोडक्शन, बॉडी, फिर ये जो हमारा कंक्लूजन है, इसको तो मैं फॉलो करूँगा ही करूँगा। फिर अगले एक दो मतलब जो दस दस आंसर्स लिखूँगा, उसके बाद मैं क्या जाऊँगा, उसके बाद मैं हेड सब हेडिंग्स पे ध्यान दूँगा। सब हेडिंग्स के बिना लिखे मैं अपने बॉडी स्टार्ट नहीं करूँगा। फिर कोशिश करूँगा उसके अंदर एक दो जो मतलब जो सब हेडिंग्स होती है उसको अंडरलाइन करूँगा। फिर हाँ, क्या मैं मतलब जो अपने नोट्स में डायग्राम बना रखा है उसको क्या मैं अपने जो आंसर लिख रहा हूँ उसमें क्या रिपीट कर रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो वो चीज़ आपको, ये प्रोसेस है, पूरा का पूरा प्रोसेस है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, एक चीज़ एक ही साथ हौच पौच मत करो, एक ही साथ हौच पौच हो सकता है पहले आंसर में किसी को दिखाओ तो मैं अपना रिव्यू कराऊँ, अरे तुम यहाँ पे ये नहीं लिखे हो, अरे तुम वहाँ पे वो नहीं लिखे हो, अरे तुम डायग्राम बना सकते थे, अरे तुम यहाँ फ्लो चार्ट क्यों नहीं बनाए।
सामने वाला तुमको नहीं जान रहा है अभी, तो एटलीस्ट तुम अपने आप को जान रहे हो ना, तो प्रोसेस फॉलो करो कि नहीं अभी हम सब कुछ नहीं ला सकते अपने आंसर में, हम अभी स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। जब कार ड्राइव करने के लिए सिखाया जाता है ना तो धीरे धीरे चलाया जाता है, मतलब एक काम बोली जाती है ड्राइविंग में कि धीरे चलाना सीखना होता है, तेज़ तो सब चला सकते हैं ना, तो धीरे चलाना, कंट्रोल करना सीखना होता है। तो पहले मतलब छोटी छोटी चीज़ों पे ध्यान दो आंसर राइटिंग में कि क्या चीज़ होती है, स्ट्रक्चरिंग क्या होती है, प्रेजेंटेशन क्या होता है, सब बात करेंगे आगे वीडियोस में, धीरे धीरे बात करेंगे। और कोशिश कीजिए टेलीग्राम से जुड़िए, वहाँ पे मैं नोट्स शेयर करता रहता हूँ और नोट्स के साथ मैं कमेंट भी कर रहा हूँ अब कि यार इन नोट्स को कहाँ कहाँ पे कैसे कैसे यूज़ करना है, ठीक है। तो ये चीज़ है, तो पहला चीज़ हो गया, पहला ये चीज़ हो गया प्रोसेस। और ये पहली चीज़ क्या हो गई, अगर मैं कहूँ कि प्रोसेस में पहली चीज़ क्या है, तो वो है start with framing your answer. अगर तुम पूरा का पूरा आंसर नहीं लिख सकते हो ना, तो कम से कम ये लिखो कि अगर मान लो वही लेते हैं फूड प्रोसेसिंग पे, फूड प्रोसेसिंग पे ये क्वेश्चन था कोई, तो उसमें ये लिख लो कि यार इंट्रोडक्शन में ना हम ये लिखते, ये वाला फैक्ट यूज़ कर लेते हैं, इंट्रो ये लिखो इंट्रो, और फिर ये लिखते हैं कि ये फैक्ट यूज़ कर सकते थे, ये कीवर्ड यूज़ करते थे। आंसर नहीं लिख रहे हो अभी मान लो, ठीक है ना, कोई आंसर नहीं लिख रहा। फिर बॉडी में क्या करते हैं, बॉडी में लिख लो कि ये चीज़ लिखता है, ये चीज़ लिखता है, इसको इंक्लूड कर लेता, ये छोटा डायग्राम बना लेता, कोई दिक्कत नहीं है। फिर कंक्लूजन में क्या लिखते, कंक्लूजन लिख लिया कि ये चीज़ लिख देता, ये फाइव ईयर प्लान में कुछ बात की गई थी, ये अभी रिसेंट गवर्नमेंट में ये स्टेप लिए गए हैं, ये स्टेप लिए गए हैं, ये किया गया है। तो ये फ्रेम तो करो। सेम चीज़ तुम्हारे ऐसे के लिए होता है। कई लोग, कई लोग का पहला ऐसे ही उनका सिविल सर्विसेज का ऐसे होता है। मेरे खुद में अटैम्प्ट में मेरा जो पहला UPPSC का अटैम्प्ट था उसमें मेरा पहला ऐसे ही UPPSC का ऐसे था। मैं एग्जाम सेंटर के अंदर बैठ के मुझे यही नहीं पता था कि कंक्लू मतलब इंट्रोडक्शन जो, जो पहला पैराग्राफ इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ उसको ख़त्म कब करना है। मतलब एक थी ना कि कैलाश सत्यार्थी का स्टोरी बताना डॉट से स्टार्ट किया था, अब मुझे पता ही नहीं चल रहा यार कि कब रोक दूँ, है ना। सुन को तो आया मैंने कि एक सवा पेज से ज़्यादा इंट्रोडक्शन नहीं होना चाहिए, मतलब इवन पहले पेज में ही दो लाइन छोड़ दो, लास्ट में आपको पता होना चाहिए कि दो लाइन छूटी होनी चाहिए कि इंट्रोडक्शन ख़त्म हो चुका है, लेकिन मुझे पता ही नहीं है, है ना। तो वो चीज़ don't be that guy ना, वो चीज़ मत लाओ, अपना थोड़ा सा मेंटली स्ट्रांग बनो और चीज़ों को स्टार्ट कर दो। अगला पच्चीस से पच्चीस दिन जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं मेंस पर्सपेक्टिव से, थोड़ा सा काम कर लो, प्री के लिए घबराओ मत, है ना। बहुत आसानी से टारगेट होगा, बस प्लानिंग की ज़रूरत होती है, याद रखना। तुम्हारा तुम सब कुछ कर लोगे, ठीक है, कर लोगे आराम से, प्लान करके चलो, ठीक है। तो यहीं तक था ये वीडियो, है ना। होपफुली आपको अच्छा लगा हो, और अब रेगुलरली हम लोग टच में रहेंगे और ढेर सारी चीज़ों पे बात करने वाले हैं। Thank you, thank you for watching this video.